फ्रेंड्स, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे Motor के Overheating से रिलेटेड प्रॉब्लम्स के बारे में। आज मैं आपको बताऊंगा कि Motor में Overheating एक्चुअल में होती क्यों है। इंडस्ट्रियल पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग देखेंगे कि कौन-कौन से सिलेक्शन करके या किस तरीके का मेंटेनेंस प्रोसीजर फॉलो करके आप Motor की Overheating Problem को सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। देखिए, जब भी हम लोग Motor Overheating की बात करते हैं तो इंडस्ट्रीज़ में इसको डायरेक्टली आप Motor के overload condition से रिलेट कर सकते हैं। अगर आपकी Motor overload condition में वर्क करती है, अगर आपके Motor पे जो लोड है वो उसकी कैपेसिटी से ज़्यादा चलता है, तो आपके Motor में ओवरलोड की या फिर Overheating की प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगी। ऐसे में ये बहुत ज़रूरी हो जाता है कि जब भी आप Motor का सिलेक्शन करेंगे तो आप इस हिसाब से Motor रेटिंग को सिलेक्ट करेंगे कि आपकी Motor overload condition पे कंटिन्यूसली रन ना होए। इसका मतलब ये है कि अगर आपके एप्लीकेशन की रिक्वायरमेंट 10 एम्पियर है तो आप ऐसी Motor का सिलेक्शन करेंगे जिससे आपका जो 10 एम्पियर है वो 80% कैपेसिटी पर फुलफिल हो जाए। अगर आपका जो एप्लीकेशन है वो 10 एम्पियर की रिक्वायरमेंट रखता है और आपके Motor का फुल लोड current भी 10 एम्पियर है, तो इस केस में आपकी जो Motor है ये सस्टेन्ड overload condition में वर्क करेगी, जिसके वजह से Motor में Overheating की प्रॉब्लम भी हो सकती है। इसीलिए आपके लिए सबसे पहला रूल ये है कि आप किस रेटिंग की Motor किस एप्लीकेशन के लिए सिलेक्ट करते हैं, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा Overheating के केस में। दूसरा इंडस्ट्रियल रीज़न दोस्तों जिसके वजह से Motor में Overheating हमें देखने को मिलती है वो है वोल्टेज अनबैलेंस और current अनबैलेंस। देखिए, अगर आपका सिस्टम बैलेंस नहीं है, अगर आपका सिस्टम अनबैलेंस है, अगर उनमें वोल्टेज अनबैलेंस या current अनबैलेंस जैसी चीज़ें आपको देखने को मिलती है, तो इस बात के पूरे चांसेस है कि आपके Motor में Overheating की सिचुएशन भी आपको फेस करनी पड़ेगी। ऐसे में ये ज़रूरी है कि जब भी आप मेंटेनेंस करें तो उसमें लूज कनेक्शन को आप प्रॉपरली चेक करते रहें। आपकी जो भी कंट्रोल वायरिंग है या जो भी पावर कनेक्शंस है उसकी टाइटनेस आपको रेगुलर बेसिस पर चेक करना चाहिए, क्योंकि अगर आपके सिस्टम में लूज कनेक्शन रहेगा तो लूज कनेक्शन के वजह से भी वोल्टेज अनबैलेंस की प्रॉब्लम होती है और एक बार वोल्टेज अनबैलेंस हुआ तो फिर current अनबैलेंस होने के भी पूरे चांसेस बन जाते हैं। तो अगर आपके सिस्टम में वोल्टेज अनबैलेंस या current अनबैलेंस है तो भी आपके Motor में Overheating की प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगी। इसलिए मेंटेनेंस पॉइंट ऑफ व्यू से आपको टाइटनेस ज़रूर चेक कर लेना चाहिए, इससे Overheating की सिचुएशन को आप अवॉइड कर पाएंगे। तीसरा रीज़न दोस्तों जिससे हमें Motor में Overheating की प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है वो है पुअर Bearing maintenance. देखिए, जैसे जैसे वक्त बीतता जाता है आपकी जो बेयरिंग है उसमें लुब्रिकेशन की रिक्वायरमेंट होती है। आपको बेयरिंग में ग्रीसिंग करनी पड़ती है हर 3 महीने में या हर 4 महीने में।
आपको बेयरिंग में ग्रीसिंग ज़रूर करनी चाहिए। अगर आपका बेयरिंग का जो ग्रीस है ये पूरी तरीके से ड्राई हो गया है, अगर आपके Motor की जो बेयरिंग है ये ड्राई कंडीशन में घूम रही है, तो उस केस में आपके Motor में Overheating की प्रॉब्लम होगी। इसलिए जब भी आप Motor का मेंटेनेंस लेंगे उस केस में आपको Motor की बेयरिंग भी ज़रूर चेक कर लेना चाहिए, Motor में टाइम टू टाइम ग्रीसिंग ज़रूर कर लेना चाहिए। इससे भी Motor में जो Overheating की जो पॉसिबिलिटीज़ होती है उसको आप अवॉइड कर सकते हैं। फोर्थ इंडस्ट्रियल रीज़न जिससे हमें Motor में Overheating की प्रॉब्लम देखने को मिलती है वो है Motor का जो वाइंडिंग रेजिस्टेंस है उसका अनबैलेंस हो जाना। देखिए, बहुत बार ऐसे होता है कि Motor में जो वाइंडिंग हम लोग वाउंड करते हैं उसका रेजिस्टेंस बैलेंस नहीं रह पाता, जिसके वजह से Motor में इंटरनल हीटिंग की प्रॉब्लम होती है और Motor आपकी ओवरहीट होने लगती है। ऐसे में ये ज़रूरी है कि आप जब भी Motor का पीरियोडिक मेंटेनेंस लें तो आप Motor का वाइंडिंग रेजिस्टेंस भी चेक करते रहें। बहुत बार ऐसा होता है कि Motor की जो वाइंडिंग होती है उसमें मॉइस्चर कंटेंट के वजह से भी जो रेजिस्टेंस है वो अनबैलेंस हो जाता है। ऐसे में जब भी आप मेंटेनेंस लेंगे तो आप हर एक Motor का या जो भी आपके इंडस्ट्रीज़ में क्रिटिकल ड्राइव्स है उन सभी का आप इंसुलेशन रेजिस्टेंस चेक करेंगे, वाइंडिंग रेजिस्टेंस चेक करेंगे, और अगर वाइंडिंग रेजिस्टेंस आपको बैलेंस नहीं मिलता, उसमें मिसमैच मिलता है, तो फिर आपको उसको हीटिंग करके आपको उस प्रॉब्लम को सॉल्व करना पड़ेगा। आपको देखना पड़ेगा कि जो रेजिस्टेंस अनबैलेंस है ये कितना सीवियर है, उस हिसाब से आप आगे का प्रोसीजर फॉलो करेंगे। लेकिन सबसे बेस लेवल की बात यह है कि आपको Motor का वाइंडिंग रेजिस्टेंस भी पीरियोडिकली चेक करना चाहिए, क्योंकि वाइंडिंग रेजिस्टेंस अनबैलेंस होने के वजह से भी आपके Motor में Overheating की प्रॉब्लम हो सकती है। फिफ्थ इंडस्ट्रियल रीज़न जिसके वजह से Motor में Overheating हमें देखने को मिलती है वो है पुअर ऑपरेटिंग पावर फैक्टर। देखिए, अगर आपका सिस्टम लो पावर फैक्टर पे वर्क करता है, अगर आपका Motor का जो पावर फैक्टर है बहुत ज़्यादा पुअर है, तो उस केस में Motor के लॉसेस बढ़ जाएंगे, जिसके वजह से Motor में Overheating की प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगी। इसलिए ये अक्सर कहा जाता है कि अगर आपकी motor consistently less than 40% load पर वर्क करती है तो उस Motor को आपको डेल्टा में नहीं स्टार कॉन्फ़िगरेशन में रन करना चाहिए, ताकि उस Motor की जो रेटिंग है ये कंपेरेटिवली कम हो जाए, Motor का जो पावर फैक्टर है वो इम्प्रूव हो जाए। क्योंकि अगर आपके Motor का पावर फैक्टर पुअर रहेगा, अगर आपके सिस्टम का जो पावर फैक्टर है वो पुअर रहेगा, तो उस केस में आई स्क्वायर आर लॉसेस बढ़ेंगे और लॉसेस बढ़ने पर हीटिंग भी बढ़ेगी। तो इसीलिए आपको कैपेसिटर बैंक्स का यूज़ करना चाहिए। इंडस्ट्रीज़ में प्रैक्टिकली कैपेसिटर बैंक्स को हम लोग यूज़ करते हैं पावर फैक्टर को इम्प्रूव करने के लिए, लेकिन पावर फैक्टर भी एक ऐसा फैक्टर है जिसका रिलेशन डायरेक्टली Motor Overheating से रिलेट करता है। तो जब भी आप Motor में Overheating की प्रॉब्लम फेस करें तो एक बार ये भी ज़रूर देख लें कि आपके सिस्टम का पावर फैक्टर कितने पे मेंटेन है। तो इस तरीके से ये कुछ इंडस्ट्रियल पॉइंट्स हैं जिस पर आपको पीरियोडिकली मेंटेनेंस के वक्त ध्यान देने की ज़रूरत है। अगर इन चीज़ों पर आप ध्यान नहीं देते तो फिर बहुत ज़्यादा चांसेस होंगे कि आपके Motor में Overheating की प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगी।
तो दोस्तों ये पॉइंट्स अगर आपको समझ में आए हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं आपसे मिलता हूँ कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.